हेलो दोस्तों, KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे SAARC के जो आठ देश हैं उनके लिए एक कोरोना emergency fund बनाया गया था, रिलीफ फंड बनाया गया था। इसमें जो पैसा इकट्ठा किया जाएगा वो आने वाले समय में या इसी समय कह सकते हैं कि हम कोरोना वायरस से लड़ेंगे। जो भी किसी भी देश में जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं, स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं हैं, जो भी समस्याएं हैं उसके लिए हम ये पैसा खर्च करेंगे। पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को SAARC के सभी आठ देशों की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक बैठक की गई थी। इस बैठक में कोरोना वायरस से लड़ने के लिए सभी देशों के प्रमुख, जैसे अलग-अलग देशों में राष्ट्रपति होते हैं, वहाँ पे अलग-अलग देशों में प्रधानमंत्री होते हैं, तो सभी देशों के जो प्रमुख थे सभी ने इसकी पहल और भारत सरकार ने इसकी शुरुआत की थी। सभी देशों से आग्रह किया था कि पंद्रह मार्च को, आ, पंद्रह मार्च दो हज़ार बीस को सभी देश सामने आए और अपनी समस्याएं या अपनी जो भी होता ना कि कमजोरियां हैं कि हमारे मेडिकल कमज़ोर है या हमारे यहाँ स्वास्थ्य सेवाएं वाले डॉक्टरों की कमी है, सारी चीज़ें बताएं और क्या-क्या समस्याएं हो सकती हैं और कैसे आगे लड़ना होगा, ये सारी प्लानिंग पंद्रह मार्च को कर दिया गया था। लेकिन सभी देशों की सरकारों के कारण से अभी तक ये, आ, जो प्रोसेस है ये अभी तक सफल रहा है और इसमें अधिक पैसा आ भी चुका है। वही हम बात करने वाले हैं। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए उस दिन एक राहत कोष की बात की गई थी, जिसमें सभी SAARC के देश अपने हिसाब से उसमें कुछ राशि के माध्यम से मदद करेंगे और हुआ भी है। ये भी नहीं कोई प्रेशर था कि आपको इतना देना होगा, इनको इतना देना होगा, कोई भी किसी के ऊपर बाउंडेशन, कोई भी कंडीशन नहीं लगाया गया था। अपनी मर्जी के हिसाब से अपना जो होता है कि हमारा इतना लेवल है, हमें इतना करना चाहिए। और सबसे पहले भारत सरकार ने ही इस SAARC कोरोना emergency fund में छिहत्तर करोड़ रुपए की मदद की है। अभी तक के प्राप्त आंकड़ों के अनुसार अगर देखा जाए तो ये देश सामने आए हैं जिन्होंने इस SAARC जो कोरोना emergency fund बनाया गया था उसमें इतना इतना पैसा दिया है। जैसे आपका नेपाल देश है, इसने अभी तक दस लाख डॉलर, अ, इस तरह से मदद किया है। भूटान है एक लाख डॉलर, श्रीलंका देश ने अभी कल ही दिया है पचास लाख डॉलर की मदद किया है। अफगानिस्तान दस लाख डॉलर, मालदीव दो लाख डॉलर और बांग्लादेश जो है वो पंद्रह लाख डॉलर की मदद इस तरह से इस कोरोना emergency fund में किया है। अगर इन देशों का देखा जाए, अभी तक के सात देशों का ये आंकड़ा है, और टोटल किया जाए तो एक करोड़ अट्ठासी लाख डॉलर हो रहा है, जिसमें सबसे अधिक भारत सरकार ने एक करोड़ डॉलर दिया है। दूसरे नंबर पे जो आपका श्रीलंका है वो पचास लाख डॉलर दिया है। इसमें एक देश आपका छूट रहा वह है पाकिस्तान देश। पाकिस्तान देश की ओर से अभी तक ना ही कोई भी रुपए या इस तरह से सहायता करने की बात की गई है और ना ही आगे कहा कि हम आगे देंगे या नहीं देंगे, को-, कोई भी बात नहीं की गई। क्योंकि उस दिन भी जब पंद्रह मार्च को ये बैठक हो रही थी, सभी देशों के प्रमुख सामने थे, उन्होंने अपने एक जो राज्य के मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री को, उनको भेज दिया था कि जाइए आप देश के बारे में चर्चा करिए। जबकि आपको पता होना चाहिए, जबकि आपको समझना चाहिए कि आज जो ये SAARC के आठ देश हैं, सबसे अधिक प्रभावित आपका पाकिस्तान ही है। अभी मैं आपको डाटा प्रोवाइड करूंगा कि चौबीस मार्च तक 10 मार्च, 17 मार्च और 24 मार्च के अगर आंकड़े आप देखेंगे तो कौन सा देश सबसे अधिक प्रभावित हुआ और कहाँ पे सबसे अधिक मृत्यु हुई है इस कोरोना वायरस के कारण से। इस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में राहत कोष के अलावा एक और मुद्दे पर सभी देश सहमत हुए थे कि हम आपस में जानकारी को साझा करेंगे, जिससे हमें आसानी से जानकारी मिल सकेगी कि SAARC के इन आठ देशों में कोरोना वायरस की स्थिति क्या है। इस वेबसाइट पर सभी SAARC के सदस्य देश कोरोना वायरस से पीड़ितों की संख्या समय समय पर बताएंगे। जैसे मिली खबर के अनुसार एशिया के इन आठ देशों के ये आंकड़े अभी तुरंत के आंकड़े हैं, कल रात के दस बजे के आंकड़े हैं। आप इन पर ध्यान दीजिए कि आपके देश में, चाहे आप भारत के हो, पाकिस्तान के हो, किसी भी देश के हो, अगर इन आठ देशों में आप बिलोंग करते हैं तो आपके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप उसी के अनुसार अपनी जो सुरक्षा है, आपको बाहर इस तरह से भारत को तो पूरी तरह से इक्कीस दिन के लिए लॉकडाउन कर दिया गया है, उसी तरह से पाकिस्तान को भी कर दिया गया है, नेपाल को भी कर दिया गया है और आगे धीरे धीरे सभी देश लॉकडाउन की ओर बढ़ रहे हैं। तो इन आंकड़ों पर नज़र डालिए और आपको समझना होगा कि कैसे इस आंकड़े को समझा जाए। जैसे यहाँ पे देखिए दिया है दस मार्च, सत्रह मार्च और चौबीस मार्च, एक एक हफ्ते का आंकड़ा दिया गया है। यहाँ पे देखिए ये कंट्री के नाम है, जैसे पाकिस्तान में देखिए, पाकिस्तान में है सोलह मार्च, मतलब कि दस मार्च को सोलह मामले आए थे और जो जीरो लिखा गया इसमें एक हो गया कि सोलह में से एक भी व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई थी। उसके बाद सत्रह मार्च को दो सौ छत्तीस, उसमें से एक व्यक्ति की निधन हो गया है। और 24 मार्च के आंकड़े देखे जाएं पाकिस्तान में तो नौ सौ अट्ठावन, इसका मतलब हो गया कि नौ सौ अट्ठावन में से सात व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है। तो सबसे अधिक प्रभावित आपका इन SAARC देशों में पाकिस्तान है, लेकिन उसने अभी भी इस रिलीफ फंड में एक रुपये भी नहीं दिया है। दूसरे नंबर पे है इंडिया, यहाँ पे छप्पन है दस मार्च को और सत्रह मार्च को एक सौ सैंतीस और चौबीस मार्च को पाँच सौ उन्नीस हो चुका है, जिसमें से दस लोगों की मृत्यु हो चुकी है। ये शाम के दस बजे के आंकड़े हैं। अगर आज आप आंकड़े देखेंगे तो लगभग ग्यारह लोगों की मौत हो चुकी है। इसके बाद आप श्रीलंका को देखिए, श्रीलंका की स्थिति अच्छी है, अफगानिस्तान भी सब अच्छे हैं, बस सबसे अधिक अगर प्रभावित हुआ है तो इन SAARC देशों में भारत और पाकिस्तान, क्योंकि यहाँ पर दोनों पहले शुरू में गड़बड़ी की गई है, बाद में लॉकडाउन की व्यवस्था, क्योंकि सबसे अधिक लोग विदेशों में यहाँ के लोग रहते हैं, बाहर रहते हैं और वो अचानक इस देशों में आ गए, जिसके कारण से ऐसी समस्याएँ इन इन देशों में भारत और पाकिस्तान में हो चुकी है। यहाँ पे और देशों के आप आंकड़े देख लीजिए, अगर आप उस देश के बिलोंग करते हैं, जैसे अफगानिस्तान में यहाँ पे देख लीजिए बांग्लादेश है, मालदीव है, भूटान है, नेपाल। नेपाल में अच्छी स्थिति इसलिए मानी जा रही है कि दस मार्च को भी एक मामला था प्रभावित का और सत्रह मार्च को भी एक ही था और चौबीस मार्च को सिर्फ दो लोग, यहाँ पे कोई भी या इस तरह से कह सकते हैं कि मौत होने की कोई खबर नहीं है। अगर टोटल देखा जाए अभी तक का जब से जो कोरोना वायरस का प्रभाव सामने आया है इन SAARC देशों में, तो दस मार्च को नवासी थे, जिसमें से किसी की मृत्यु नहीं हुई थी। वहीं चार सौ तिरसठ हुआ है आपका सत्रह मार्च को, जिसमें से चार लोगों की मौत, और आपका चौबीस मार्च तक के आंकड़े के अनुसार सत्रह सौ नौ लोग प्रभावित हैं पूरे आठ देशों के, इन आठ देशों में जिसमें से अभी तक बाईस लोगों की मृत्यु हो चुकी है, जिसमें से भारत में दस लोग और बाकी जो बारह लोग हैं वो अन्य देशों के लोग हैं जिनकी मौत हुई है। SAARC संगठन के सदस्य देशों के द्वारा उठाए गए इस उचित कदम की प्रशंसा पूरे विश्व में की जा रही है। इसी बीच अमेरिका रक्षा मंत्री मार्क एस्पर ने इसको लेकर भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह से बात कर उन्हें और उनके साथ साथ सभी SAARC देशों को धन्यवाद दिया। जैसे ही SAARC के सभी देश एकजुट होकर इस राहत कोष में मदद करना शुरू किए हैं, भारतीय प्रधानमंत्री narendra modi ने मालदीव, भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका ऐसे देशों को जिन्होंने इसको सहयोग को आगे बढ़ाया, जो मकसद था उसको पूरा करने के लिए आगे बढ़े, सभी देशों को धन्यवाद दिया और उनका आभार जताया और सभी को विश्वास दिलाया कि जल्द ही हम इससे मुक्त होंगे। तो ये थी हमारी आज की सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि जो SAARC के आठ देश हैं उनका कितना सहयोग कोरोना वायरस को ख़त्म करने के लिए। सभी देश अगर एकजुट होंगे, सभी पूरा विश्व एकजुट होगा, क्योंकि आपको पता है कि ऐसा कोई भी देश जहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि वहाँ पे स्वास्थ्य सबसे मजबूत है, जैसे आप अमेरिका का नाम लीजिए, इटली के, अमेरिका में एक दिन में मात्र दस हज़ार लोग प्रभावित हुए हैं। वहाँ पर भी लॉकडाउन की बात की जा रही है, लेकिन अमेरिका सरकार उस पर अड़ी है कि वो पूरी तरह से पूरे अमेरिका को एक साथ लॉकडाउन नहीं करेगा। लेकिन अन्य देशों में आप देख लें, जैसे आप भारत में इक्कीस दिनों का लॉकडाउन हुआ, उसी तरह से ब्रिटेन में भी इक्कीस दिन का लॉकडाउन हो गया। इटली उटली में तो इतनी हालत ख़राब हो चुकी है कि वहाँ पर जो होता नहीं कि दफनाने के लिए जगह नहीं मिल रही है, लोग रोडों पर उस तरह से पड़े हुए हैं। तो ऐसी स्थिति भारत में ना आया और अन्य देशों में ना आया, इसीलिए ये सुविधाएं, ये इस तरह से जो कदम है वो उठाने पड़े। इसी प्रकार से बने रहे, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको ज़रूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।